So hey guys welcome back to the channel and आज के इस वीडियो में हम Realme 9 series के Realme 9 Pro smartphone के स्पेसिफिकेशन के बारे में बात करने वाले हैं, जो भी अभी तक लीक्स और रूमर्स के थ्रू निकल कर आए हैं। एंड आज के इस वीडियो में मैं आपको Realme 9 series के स्मार्टफोन्स की लॉन्चिंग से रिलेटेड एक ट्रस्टेड और एक्सक्लूसिव इन्फॉर्मेशन देने वाला हूं, तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना। बट उससे पहले चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए, because इस चैनल पर मैं ऐसे ही स्मार्टफोन से रिलेटेड वीडियोज लेकर आता रहता हूँ। First of all Realme 9 Pro smartphone के स्पेसिफिकेशन की बात करें तो Realme के इस अपकमिंग स्मार्टफोन में फुल एच डी प्लस के रेजोल्यूशन के साथ सुपर एमोलेड डिस्प्ले का सपोर्ट दिया जाएगा, जिसका साइज 6.43 इंचेस होने वाला है, जो कि फ्रेंड्स काफ़ी कूल साइज रहता है और वन हैंड यूज़ के लिए काफ़ी कॉम्पैक्ट भी हो जाता है। एंड इसमें आपको 1000 नीट्स की पीक ब्राइटनेस का सपोर्ट देखने को मिलेगा। सो आप अगर इस स्मार्टफोन को डायरेक्ट सनलाइट में भी यूज़ करोगे तो आपको विजिबिलिटी को लेकर कोई भी इशू देखने को नहीं मिलेगा। एंड स्क्रीन रिफ्रेश रेट को लेकर स्टार्ट में लीक निकल कर आया था कि Realme 9 Pro smartphone के साथ 120 हर्ट्ज की हायर स्क्रीन रिफ्रेश रेट का सपोर्ट देखने को मिलने वाला है। बट इसको लेकर आपका क्या ओपिनियन होता है आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हो। एंड साथ में स्मार्टफोन में इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर का सपोर्ट भी दिया जाएगा। सेकंड पॉइंट परफॉर्मेंस की बात करें तो Realme 9 Pro smartphone performance wise previous Realme 8 Pro से अपग्रेडेड होने के साथ 5G connectivity के साथ आने वाला है और इसमें काफ़ी ज़्यादा पॉसिबिलिटी है कि आपको मीडियाटेक का कोई बजट प्रोसेसर में भी मीडियाटेक डायमेंसिटी 810 देखने को मिल सकता है, या फिर इसमें आपको क्वालकॉम का स्नैपड्रैगन 750G का 5G processor देखने को मिलेगा। बट देखते हैं इन फ्यूचर क्या होता है और इसको लेकर कोई भी ऑफिशियल कंफर्मेशन आता है तो मैं आपको वीडियो के थ्रू इन्फॉर्म कर दूंगा। इसके अलावा कैमरा सेक्शन की तरफ मूव करें तो Realme 9 Pro smartphone में आपको मे बी क्वाड रियर कैमरा का सेटअप देखने को मिल सकता है, जिसमें प्राइमरी शूटर 108 मेगापिक्सल का होने वाला है और इससे आप अच्छी खासी फोटोग्राफी कर पाओगे। और यहाँ पर आपको सैमसंग का प्रीवियस HM2 sensor ही देखने को मिलेगा, बट इस बार प्रोसेसर डिफरेंट होने से इमेज प्रोसेसिंग भी डिफरेंट होने वाली है। सो इसमें आपको पिक्चर्स काफ़ी ज़्यादा बेटर देखने को मिलेगी। और यहीं पर अगर फ्रंट फेसिंग कैमरा की बात करें तो Realme 9 Pro smartphone में आपको अगेन Realme का typical left align punch hole cutout के साथ 16 मेगापिक्सल का सेल्फी शूटर देखने को मिलने वाला है। और गाइस इंटरेस्टिंग चीज ये होगी कि Realme 9 series के सभी smartphone out of the box Android 12 के साथ आने वाले हैं, जिसमें आपको Realme UI 3.0 pre install देखने को मिलेगी, जो कि फ्रेंड्स बेसिकली ColorOS 12 का रीब्रांड वेरिएंट होने वाली है। सो इसमें आपको यूजर इंटरफेस भी Oppo इस स्मार्टफोन के सिमिलर देखने को मिलने वाला है। सो नो डाउट आपको इस स्मार्टफोन में यूआई एक्सपीरियंस भी टॉप नॉच का देखने को मिलेगा। एंड अब आते हैं इसकी बैटरी लाइफ और चार्जिंग स्पीड की तरफ तो Realme 9 Pro smartphone में 4500 मिली एम्पियर की लार्ज बैटरी देखने को मिलने वाली है और बताया जा रहा है कि Realme 9 Pro smartphone में चार्जिंग कैपेसिटी भी Realme 8 Pro से अपग्रेडेड देखने को मिलेगी। सो इसमें आपको 65 वोट के सुपर डार्ट चार्जिंग का सपोर्ट देखने को मिलने वाला है जो कि फ्रेंड्स आपके स्मार्टफोन को 35 मिनट्स के अराउंड 100% चार्ज कर देगा। Finally Realme 9 series of smartphones की लॉन्चिंग को लेकर डिस्कस करें तो वैसे तो Realme ने ऑफिशियली कंफर्म कर दिया था कि Realme 9 series के स्मार्टफोन्स इंडिया में नेक्स्ट ईयर लॉन्च होने वाले हैं, बट अगर इंडिया के सबसे ट्रस्टेड लीकस्टर मुकुल शर्मा की इस रिपोर्ट की हम माने तो Realme 9 series के स्मार्टफोन लेट जनवरी या फिर फरवरी स्टार्टिंग तक हमें इंडिया में देखने को मिलने वाले हैं। लेकिन गाइस प्रॉब्लम ये होगी कि Realme 9 series में हमें चार smartphone Realme 9i, Realme 9, Realme 9 Pro, Realme 9 Pro Plus देखने को मिलने वाले हैं। सो Realme 9 series के स्मार्टफोन्स हमें इंडियन मार्केट में सेपरेट दो लॉन्च इवेंट में देखने को मिल सकते हैं। तो यहीं पर ये वीडियो खत्म हो जाती है गाइज। I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा। सो वीडियो को एक लाइक जरूर कर देना और अगर आपको ऐसे ही स्मार्टफोन से रिलेटेड वीडियोस पसंद आए तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हो। सो अगली वीडियो मिलते हैं। Thanks for watching, bye guys.